हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आज मैं आपको दिखाऊंगा अरबी के समोसे। दो तरीके से ये कंप्लीट और परफेक्ट रेसिपी है, बहुत सारे इसमें टिप्स हैं, तो ज़रूर एंड तक देखिएगा। ये जो हमने डीप फ्राई करे हैं और दूसरे हमने OVEN में बेक किए हैं ये वाले। तो चलिए बनाते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये अरबी है, जिसको हम टैरो रूट भी बोलते हैं, जिसको अरबी की सब्ज़ी बनाते हैं। ये 500 ग्राम हमने अरबी लिया है और इसको कैसे यूज़ करना है मैं आपको कंप्लीट बताऊंगा, तो प्लीज़ इसको एंड तक देखिएगा। ये अरबी है 500 ग्राम और ये चने हैं 150 ग्राम। तो हमने अरबी हाफ के जी ली है और ये चने लिए हैं हमने 150 ग्राम। दोस्तों अगर आपको हमारे चैनल के रेसिपीज अच्छे लगते हैं और पसंद आते हैं तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन यानी कि जो घंटी का आइकॉन होता है उसको ज़रूर टैप करें, इससे आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशंस तुरंत मिलते हैं। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले हम उसकी जो कवरिंग होती है समोसे की वो तैयारी करेंगे। तो हमने एक बड़े से प्लेट में मैदा लिया है 250 ग्राम। जो मैदा होता है यानी कि ऑल पर्पस फ्लावर उसको बोलते हैं, रिफाइंड व्हीट फ्लावर भी बोलते हैं, तो वो हमने लिया है 250 ग्राम। और ये जो अभी हमने ऐड किया ये चावल का आटा है, Rice flour हमने तीन टेबल स्पून इसमें ऐड किया है। तो तीन टेबल स्पून Rice flour और 250 ग्राम्स मैदा हमने इसमें ऐड करने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे Ajwain एक टीस्पून। जो अजवाइन यानी कि कैरम सीड्स जो होते हैं वो हमने इसमें ऐड किए हैं। तकरीबन एक टीस्पून अजवाइन ऐड करने के बाद इसमें हमने शक्कर का पाउडर भी डाला है, यानी कि जो शक्कर होती है उसको हमने ग्राइंड कर लिया है, पीस लिया है और वो हमने एक टीस्पून इसमें ऐड किया है। तो ये ज़रूर ध्यान में रखिएगा। और अगर आपको कन्फ्यूजन होता है तो नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन ज़रूर देखें, वहाँ पे आप मैंने कंप्लीट Ingredients की लिस्ट डाली है, तो उसको चेक करना ना भूलें। और मैं आपको बताते भी जाऊँगा, तो प्लीज़ एंड तक देखिएगा, बहुत सारे टिप्स हैं इसमें। तो एक बार हमने अजवाइन डालने के बाद शक्कर का पाउडर डाला एक टीस्पून, उसके बाद नमक डालेंगे थोड़ा सा। और ये जो हम डाला है अभी, जो हमने अभी ऐड किया है वो है Baking powder हाफ टी स्पून। इसको अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे, हर एक चीज़, सभी चीज़ें मिक्स होने के बाद इसमें हम घी डालेंगे तीन टेबल स्पून और इसको भुनना शुरू कर देंगे। दोस्तों ये हमने इसमें डालडा यानी कि जो वेजिटेबल घी होता है वो बिल्कुल ही यूज़ नहीं किया है। ये जो हमने क्लैरिफाइड बटर यानी कि जो घी अब हम यूज़ करेंगे वो जो काऊ घी है जो डालेंगे इसमें तीन टेबल स्पून। तो ये बिना डालडे के हमने बनाया है, लेकिन उतने ही crispy बने हैं और बहुत ही ज़बरदस्त हलवाई जैसे बने हैं। कंप्लीट Method है ये OVEN और डीप फ्राई कैसे करने हैं, करना है उसको। और जो मसाला बना है हमारा अरबी का, जो अरबी को अरबी भी बोलते हैं, तो इसको हम मिक्स करेंगे और अभी इसको पानी यूज़ करके हम इसको गूंदना शुरू कर देंगे। तो क्योंकि हमारे खस्ता बनना चाहिए तो कैसे टेक्निक है उसका फ्राई करने के टाइम पे क्या टिप्स होते हैं। यहाँ पे देखिए हम उसको मुट्ठी में ऐसा हाथ में लेकर चेक करेंगे कि ये हमारा बन रहा है आटा, तो ये सही जा रहा है। अब हम इसको पानी ऐड करके इसको गूंदेंगे और एक बार ये डो डो तैयार होने के बाद इसको हम एक घंटा अलग रख लेंगे रूम टेम्परेचर पे और हमारी जो अंदर की FILLING है, जो मसाला है, उसकी तैयारी कर लेंगे। तो वो भी ज़बरदस्त बनने वाला है। जिस तरीके से हमने इसको थोड़ा मज़ेदार मसाला बनाया है अरबी यानी कि अरबी सब्ज़ी का।
दोस्तों, आपने आलू के समोसे खाए होंगे तो इस तरीके से ये वाला जो है ज़रूर बनाइएगा। यहाँ पे देखिए हमने इसको गूंद लिया है हमने, और एक बार ये रेडी होने के बाद इसको हम एक घंटा ढककर रूम टेम्परेचर पे ही इसको हम रखेंगे और इसके बाद हमारी बाकी की तैयारी कर लेंगे। और चना और अरबी को कैसे आपको यूज़ करना है वो मैं आपको बताऊंगा। जो दोस्तों अरबी यानी कि अरबी जो होती है उसको टेरो रूट भी बोलते हैं, कोलोकेशिया या उसको घुइयाँ भी बोलते हैं। तो ये हमने एक घंटा ढककर उसको अलग रख लेना है। और ये देखिए अरबी को हमने बॉईल कर लिया है कुकर में आठ से दस सीटियाँ आने तक थोड़े से नमक के साथ, और उसके बाद इसको इस तरीके से छोटे उसके टुकड़े यानी कि पीसेस करके तैयार रखा है। और ये चने को भी हमने आठ से दस सीटियाँ आने तक बॉईल कर लिया है पानी में, कुकर में ऐड करके। तो ये थोड़ा सख्त होता है इसलिए हमने इसको कुकर में बॉईल कर कर रखा है। तो अब हमने एक पैन गर्म किया, ये हमारी मसाले की तैयारी करेंगे हम। पैन में हम डालेंगे दो टेबल स्पून तेल और सबसे पहले जो है हमारे अरबी और चनों को फ्राई कर लेंगे। तो ये बेसिकली हम यहाँ पे पकाने रहे कुछ, हम यहाँ पे मसाला बना रहे हैं और ये सब चीज़ें फ्राई कर रहे हैं। तो यहाँ पे दो टेबल स्पून तेल ऐड करने के बाद इसमें हम डालेंगे राई यानी कि जो सरसों होती है, मस्टर्ड सीड्स, वो हमने ऐड किए हाफ टी स्पून। तो बेसिकली तड़का लगाकर हम सभी चीज़ों को फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे हम जीरा डालेंगे एक टीस्पून। जीरा यानी कि जो क्यूमिन सीड्स होते हैं वो एक बार ये ऐड होने के बाद हमारे जो प्याज को हम इसमें ऐड करके रोस्ट कर लेंगे। तो हमने यहाँ पे ली है दो बड़ी प्याज को हमने बारीक चॉप करके लिया है, वो उसको ऐड करेंगे इसमें और इसको स्टीर करके यानी कि इसको घुमाते हुए सबसे पहले प्याज को रोस्ट कर लेंगे जब तक वो ब्राउन नहीं हो जाती। उसके बाद हमारे मसाले इसमें ऐड करना शुरू कर देंगे और अरबी और चना भी ऐड करेंगे। इसको हम गोल्डन ब्राउन होने तक इसको रोस्ट कर लेंगे। तो बेसिकली ये गोल्डन कलर की ही होती है, तो इसको हमने रोस्ट कर लिया। इसके बाद आंच को लो फ्लेम करके ही इसमें हम डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। हमने तकरीबन इसमें एक टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है। अगर आप चाहें तो इसमें हरी मिर्च भी ऐड कर सकते हैं, ये आपके ऊपर है। तो ये हमने एक बार मिर्ची ऐड करने के बाद मिर्ची का पाउडर उसको हम मिक्स करेंगे अच्छे तरीके से। ये कम्प्लीटली मिक्स होने के बाद ही हम फ्लेम को फुल करेंगे और इसमें डालेंगे हमारा धनिया पाउडर। दोस्तों ये जो लाल मिर्च का पाउडर और जो धनिया पाउडर है ये घर कर ही घर पर ही पिसे हुए हैं। तो अगर आप जो मार्केट में मिलने वाले भी लाल मिर्च पाउडर और जो धनिया का पाउडर होता है वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो हमने दरदरा पीसकर धनिया पाउडर इसमें ऐड किया है, उसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। उसके बाद हम इसमें हमारा जो चना है बॉईल किया हुआ वो ऐड करेंगे। यहाँ पे देखिए ये चने हैं, जो चने सख्त होते हैं तो इसलिए हमने दस सीटियाँ इसको कुकर में नमक के साथ इसको बॉईल कर लिया है। तो ये अब हमने चने ऐड कर कर दोस्तों आप चने को रात भर उसको भिगो कर भी रख सकते हैं या तो आठ से दस घंटे इसको पानी में भिगो कर भी रख सकते हैं, तो ये सॉफ्ट होते हैं। तो एक बार चना ऐड होने के बाद अदरक का पेस्ट हम डालेंगे एक टीस्पून, जो जिंजर पेस्ट होता है।
हमने डाला है अभी अदरक का पेस्ट एक टीस्पून। एक बार ये ऐड होने के बाद इसको मिक्स करेंगे, आँच पूरी होगी तब हम डालेंगे। इसके बाद हमारे जो हमने बॉईल कर कर अरबी को रखा है, जो हमने पीसेस करके चॉप करके, तो हमने अरबी को भी बॉईल किया था नमक में आठ से दस सीटियाँ आने के आने तक कुकर में उसको हमने बॉईल कर लिया था। तो अब हम ये देखिए हमारी अरबी है जो हमारी मेन इंग्रेडिएंट है मसाले की। हमने इसमें आलू यूज़ नहीं किया है, लेकिन ये भी जब खाएंगे आप सॉफ्ट अरबी मसाले के साथ, बढ़िया मसाले के साथ और ऊपर से crispy समोसे रहेंगे तो बहुत ही बढ़िया लगेंगे। तो इसके अरबी के समोसे आप ज़रूर बनाइए, यकीन मानिए बहुत ज़बरदस्त बनते हैं। तो इसको एक बार अरबी ऐड होने के बाद हम अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे हमको एक बात ध्यान में रखनी है, यहाँ पे पानी बिल्कुल ही नहीं डालना है, ये कम्प्लीटली ड्राई मसाला हमको रखना है क्योंकि ये हमारी FILLING होगी। तो एक बार ये मिक्स होने के बाद यहाँ पे हम डालेंगे, ये जो आप देख रहे हैं ये है आमचूर का पाउडर। तो हमने ये मसाले को थोड़ा चटपटा बनाया है। आमचूर यानी कि जो ड्राइड मैंगो पाउडर होता है वो हमने डाला है एक टीस्पून। अगर अगर आपके पास ये नहीं है तो आप हाफ नींबू भी डाल सकते हैं, नींबू का रस इसमें। इसके बाद डालेंगे हाफ टी स्पून हल्दी, यानी कि जो टर्मरिक पाउडर होता है वो। अच्छे तरीके से मिक्स करना बहुत बहुत ज़रूरी होता है। तो एक बार ये टोटल पाँच मिनट लगेंगे, जब से हमने शुरू किया टोटल पाँच मिनट लगेंगे। सब चीज़ें ऐड होने तक तीन मिनट लगेंगे और सब चीज़ें ऐड होने के बाद और दो मिनट हम इसको ढककर पका लेंगे। तो ये स्टीम में पक जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे हमारा बेसिक इंटेंशन ये है कि अरबी और चना पहले से ही पका हुआ है, बॉइल्ड है, लेकिन ये मसाले में सब चीज़ें पकने के लिए हम इसको सिर्फ मिक्स करके सब चीज़ों को फ्राई कर रहे हैं। तो यहाँ पे सब चीज़ें पकी हुई हैं, सिर्फ मसाले को उसमें घुल मिलकर पकने की ज़रूरत है। तो हमने हल्दी डालने के बाद नमक ऐड करेंगे थोड़ा सा, और फाइनली इसमें चॉप्ड यानी कि बारीक कटी हुई हरा धनिया यानी कि जो कोतमीर होती है वो ऐड करके इसको मिक्स करके हम दो मिनट लिड को क्लोज कर कर यानी कि ढककर इसको दो मिनट पका लेंगे। तो ये हमारे फाइनली हमारा मसाला रेडी हो जाएगा। तो जैसे मैंने आपको बताया, अब हम डालेंगे इसमें बारीक कटी हुई हरा धनिया यानी कि जो कोतमीर होती है। तो ये ऐड होने के बाद इसको हम मिक्स करेंगे और दो मिनट तक ढककर पका लेंगे। यानी कि ये बेसिकली ढककर पकाने से कम्प्लीटली सभी मसाले आपस में मिल जाएंगे और जो हमारे अरबी और चने होंगे वो भी कम्प्लीटली सेट हो जाएंगे। तो ये हमारा मसाला रेडी हो रहा है। आज हम बना रहे हैं अरबी के समोसे। अरबी यानी कि अरबी जिसको टैरो रूट भी बोलते हैं, जिसकी सब्ज़ी बनती है। तो यही हमने हमारे आज के समोसों में फिल की है, ये हमारी FILLING होगी। तो यहाँ पे देखिए ये सब कुछ मिक्स हो चुका है, सेट हो चुकी है। अब हम फाइनली इसको दो मिनट ढककर पका लेंगे। तो ये हमारी कम्प्लीटली हमारी FILLING जो मसाला है वो रेडी हो जाएगी। यहाँ पे देखिए ये हमारी दो मिनट हो चुके हैं और ये रेडी हो चुकी है।
तो ये अब हम बढ़ते हैं हमारे डो की तरफ, जो हमने समोसे की कवरिंग बनानी है। दोस्तों हमने जो समोसे की कवरिंग ये घर पर ही बनाई है, तो ये बहुत ही आसान है बनाना। अगर आप चाहे तो जो मार्केट में उसके समोसे की पैटी यानी कि जो पट्टी मिलती है, जो पेस्ट्री बोलते हैं उसको, वो मंगा सकते हैं। तो ये हमारा एक घंटा हो चुका है डफ। तो इसको अब हम थोड़ा सा और गूंद लेंगे इसको, इसलिए हम बड़े प्लेट में ट्रांसफ़र करेंगे और इसको थोड़ा सा और गूंद लेंगे। यहाँ पे देखिए इसको थोड़ा सा हम गूंद लेंगे। यहाँ पे देखिए एक बार ये प्रेस होने के बाद वापस आटा ऊपर आके सेट होता है, तो ये कम्प्लीटली रेडी है। यहाँ पे अब हम इसके पेड़े बनाना शुरू कर देंगे और ये एक पेड़े में दो समोसे की कवरिंग यानी कि पट्टी बनेगी। तो हम इसके पेड़े बनाकर इसकी यहाँ पे देखिए पेड़े रेडी हो चुके हैं, आटे के पेड़े जो दो है ये हमारा समोसे का। तो ये अब हम शुरू करेंगे इसको बेलना। दोस्तों हमने जो अजवाइन भी डाली है इसमें, यहाँ पे देख सक देख पा रहे होंगे आप जो हम बेल रहे हैं, ये आपको दिख रही है अजवाइन है। तो इसको एक बार बेल के हम राउंड कर लेंगे ठीक से। बड़ा होने के बाद इसको हम बीच में से कट कर कर हाफ हाफ जो है ये एक समोसे की कवरिंग इसमें बना लेंगे। तो कैसे इसको फोल्ड करना है तो मैं आपको कंप्लीट बताऊंगा। ये आप घर पर ही आसानी से बना सकते हैं। आज हमने इसमें जो समोसे का जो साचा होता है, जो मोल्ड होता है, वो यूज़ नहीं किया है, हमने हाथ से इसको फोल्ड किया है। तो कैसे करते हैं वो भी आपको जो समोसा के फोल्डिंग टेक्निक्स होती है मैं बताऊंगा। यहाँ पे देखिए जो एक हाफ लेके हमने साइड से पूरी चारों तरफ से उसको पानी लगा लिया है। अब हम उसका एक एंड इस तरीके से फोल्ड करेंगे और दूसरा एंड उसको कवर कर कर उसको सील करेंगे। यहाँ पे देखिए इस तरीके से इसको हमने फोल्ड कर दिया, इसका एक कोन बना लिया है हमने। कोन जो होता है इसको हम हमको ध्यान ये रखना है कि जो हमने लेयर के ऊपर लेयर रखकर इसको चिपकाना है ताकि ये चिपक जाए और इसकी जो एज है जहाँ पे हमने चिप इसको रखा है तो वो भी कम्प्लीटली एज हो जाए। उसके एंड में जो नीचे कोन है वो भी हम एंड में उसको बंद करेंगे और ये हमारा कोन के अंदर हमारी जाएगी फिलिंग, जो कि है अरबी मसाले की। जो ये हमारा अरबी मसाला बहुत ही ज़बरदस्त टेस्टी बना है। तो ये हम इसमें फिल करेंगे और हमको ध्यान यही रखना है कि हमारी जो एंड्स हैं, जो हमारे किनारे जो हमने क्लोज़ किए हैं वो ठीक से चिपक जाएं और फिक्स हो जाए, यानी कि सील हो जाए, ताकि ये जब हम उसको फ्राई या बेक करेंगे तो ये निकले नहीं। तो हमने अंदर उसको दबा दिया है मसाले को और ऊपर से इसको हमने ऊपर से पानी लगा लिया है चारों तरफ इसके, और इसको ऊपर से धीरे से हम क्लोज़ करेंगे। इसको कम्प्लीटली फिक्स करना है हमको। क्लोज जब हम करेंगे तो जैसे मैंने आपको बताया, जब हम उसको फ्राई करेंगे तो ये ये फटना नहीं चाहिए क्योंकि ये मसाला बाहर आ सकता है और ये कम्प्लीटली फट सकता है। तो इसीलिए हमने इसको ध्यान में रखना है और ये कम्प्लीटली इसको एजिस को पकड़कर क्लोज करना है। तो ये देखिए बिना हमने साचा यूज़ करे कैसे इसको समोसे का आकार में हमने इसको तैयार कर लिया है।
filling के साथ और ये एंड में इसको इसको भी हम क्लोज कर लेंगे। तो ये हमारा रेडी हो जाएगा। इसी तरीके से हम बाकी सबकी तैयारी कर लेंगे और इसको फ्राई करना शुरू कर देंगे। तो सबसे पहले मैं आपको फ्राई करने का मेथड बताऊंगा। हमने एक कढ़ाई में तेल डाला, ये रिफाइंड ऑयल है, तो इसको अच्छी तरीके से गर्म होने के बाद ही हम समोसे इसमें ऐड करेंगे। और आपको ध्यान में ये रखना है, हम पूरी आंच पे हमने तेल को अच्छी तरीके से गर्म कर लिया, उसके बाद जैसे हम समोसे ऐड करेंगे तो आंच को हमको मीडियम करना है। तो ये ज़रूर ध्यान में रखिएगा, ये टेक्निक है जो आप कैसे crispy बना सकते हैं और समोसे ऐड करना शुरू कर देंगे। एक बार आप समोसे ऐड करने के बाद आंच को मीडियम करिए और अब से लेकर 10 मिनट तक हम इसको पकाते जाएंगे। ये एक टेक्निक होती है, अगर आप इसको फुल फ्लेम पर रखकर पकाएंगे तो हो सकता है आप जल्दी पक जाएं, लेकिन डरने के बहुत सारे चांसेस होते हैं और crispy भी नहीं होंगे वो। इसलिए आप उसको एक बार समोसे ऐड करने के बाद फ्लेम को मीडियम करिए और 10 मिनट तक हम इसको घुमाते हुए यानी कि पलटाते हुए फ्राई करते जाएंगे। तो यही टेक्निक होती है, इसको कैसे crispy बनाते हैं। इसमें हमने डालडा बिल्कुल ही यूज़ नहीं किया है, यानी कि जो वेजिटेबल घी होता है जो बेकरी यानी कि हलवाई में यूज़ करते हैं, लेकिन ये हलवाई जैसा ही crispy और टेस्टी बना है। तो ये देखिए थोड़ा सा रंग आ रहा है इसका, तो 10 मिनट लगेंगे इसको कम्प्लीटली, क्योंकि हमने आंच मीडियम पे रखी है। तो ये इसको हम मीडियम फ्लेम पे 10 मिनट तक तलते जाएंगे, फ्राई करते जाएंगे और पलटाते रहना है हमको। तो ये ज़रूर ध्यान में रखिए। थोड़ी देर में इसका कलर आना चालू हो जाएगा और ये कम्प्लीटली 10 मिनट में तैयार हो जाएंगे। तो ये crispy समोसे बन जाएंगे। मैं आपको दिखाऊंगा एंड में भी कि कैस, किस तरीके से crispy बने हैं। तो ये हमारा सबसे पहला मेथड है जहाँ पे हम उसको डीप फ्राई कर रहे हैं तेल में। तो ये एक नॉर्मल जो एक ट्रेडिशनल समोसे का तरीका है जो हमने डीप फ्राई किया है। यहाँ पे देखिए ये रेडी हो चुके हैं। अब हम इसको निकाल लेंगे। तो OVEN में भी हम इसको बनाएंगे, मैं आपको दिखाऊंगा। हम एक टिश्यू पेपर की मदद से इसका जो ऑयल है, एक्सेस ऑयल ड्रेन कर लेंगे। तो ये हमारे डीप फ्राई समोसे बिल्कुल तैयार हैं। दोस्तों आप कोई भी मेथड बना सकते हैं। ये ऑयली मेथड है जो हमने डीप फ्राई किया और जो बिना ऑयल का हमने OVEN में बनाया। यहाँ पे देखिए एक प्लेट को हमने घी लगा लिया है, प्लेट को घी अप्लाई किया है और इसमें समोसे रखेंगे। और आप समोसे के ऊपर दूध भी लगा सकते हैं, जो दूध होता है वो ब्रश से लगा सकते हैं। और ये अब हम रखेंगे हमारे OVEN में। OVEN को प्री हीट करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ डायरेक्टली OVEN में रखकर 200 डिग्रीज पे आपको 45 मिनट्स उसको बेक करना है। 200 degrees for 45 minutes you have to bake the samosas into in the oven. So यहाँ पे आप ज़रूर ध्यान में रखिए कि हमने OVEN में 200 डिग्रीज पे इसको 45 मिनट्स तक बेक किया है। तो यहाँ पे देखिए ये तैयार हैं हमारे, ये डीप फ्राई समोसे हैं और इसके बाजू में हमने रखे हैं जो OVEN के समोसे। दोस्तों मुझे यकीन है आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। तो आपको पसंद आई, यहाँ पे देखिए कितने crispy बने हैं ये और अंदर भी मसाला इसका मज़ेदार है। अगर आपको पसंद आए तो ज़रूर लाइक करें और अपने फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर करें। ये हमारे OVEN के समोसे हैं। यहाँ पे देखिए ये भी बिल्कुल तैयार है, ये बिना ऑयल के समोसे हैं। तो ज़रूर हमारा चैनल देखते रहिए। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।